नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। जहां भारत में विपक्षी दल अक्सर हार के बाद ईवीएम यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर ठीकरा फोड़ते हैं, वहीं पाकिस्तान में आवाज उठ रही है कि अगर वहां ईवीएम से चुनाव होते तो इतनी धांधली नहीं होती। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा है कि अगर ईवीएम से चुनाव होते तो फिर चुनाव की सारी गड़बड़ियों का समाधान मात्र एक घंटे में ही हो जाता। इमरान खान फिलहाल जेल में बंद है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI राजनीतिक पार्टी के संस्थापक हैं। Adiala jail में पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने ये बातें की। वो Al-Qadir Trust case में फंसे हुए हैं, जिसमें उनकी बीवी Bushra भी आरोपित है। PTI ने भी social media पर इमरान खान का ये बयान प्रकाशित किया गया, जिसमें उन्होंने कहा है कि चुनाव में ईवीएम का इस्तेमाल किया गया होता तो एक घंटे में धांधली की सारी समस्याओं का समाधान आसानी से हो जाता। उन्होंने इस दौरान पाकिस्तान के चुनाव आयोग पर भी गंभीर आरोप लगाए। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान के चुनाव आयोग ने कुछ राजनीतिक दलों और व्यवस्था के साथ मिलकर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को चुनाव में इस्तेमाल नहीं होने दिया। उन्होंने कहा कि उन अधिकारियों पर देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए जिन्होंने आम चुनाव में जनमत की चोरी की। उन्होंने दावा किया कि उनकी पार्टी को 3 करोड़ वोट मिले, जबकि बाकी की 17 राजनीतिक पार्टियों को मिलाकर इतने ही वोट मिले। पाकिस्तान में अब PTI समर्थक ईवीएम से चुनाव कराए जाने की मांग कर रहे हैं। वहीं भारत में कई राज्यों में विपक्षी दलों की सरकारें हैं, फिर भी वो ईवीएम को भला बुरा कहते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान करते हुए मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने शायराना अंदाज में इसका जवाब देते हुए कहा, अधूरी हसरतों का इल्जाम हर बार हम पर ही लगाना ठीक नहीं। बफर खुद से नहीं होती और खता ईवीएम की कहते हो, और बाद में जब परिणाम आता है तो उस पे कायम भी नहीं रहते हो। उन्होंने बताया कि अब तक 40 बार सुप्रीम कोर्ट इससे संबंधित याचिकाओं को खारिज कर चुकी है। इससे पहले ईवीएम को लेकर काफी बवाल हुआ। दरअसल ईवीएम के विरोध में प्रदर्शन कर रहे कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह को नई दिल्ली में हिरासत में लिया गया। इसके साथ ही राजधानी दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन के लिए जा रहे पंजाब के 9 लोगों को सराय रोहिला रेलवे स्टेशन पर रोक दिया गया।
पुलिस ने बताया कि राष्ट्रीय राजधानी में धारा 144 लागू है, जिसके कारण किसी भी सभा या प्रदर्शन की अनुमति नहीं है। एक अधिकारी ने कहा कि वे ईवीएम हटाओ मोर्चा और पुरानी पेंशन योजना के तहत जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करने के लिए पंजाब से आए थे।
बता दें कि ईवीएम हटाओ मोर्चा गैर सरकारी संगठनों, इंडिया ब्लॉक, सामाजिक संगठनों, बुद्धिजीवियों और देश के नागरिकों का एक साझा मंच है।
जो मतपत्र पद्धति की वापसी की मांग कर रहा है। इस मामले में कांग्रेस नेता उदित राज ने social media प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि दिग्विजय सिंह और मुझ समेत सैकड़ों साथियों को ईवीएम के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन करते हुए यूथ कांग्रेस कार्यालय से गिरफ्तार करके पार्लियामेंट थाने पर रखा है। समाचार एजेंसी PTI के मुताबिक पुलिस ने बताया कि प्रदर्शन करने के लिए आ रहे लोगों के पास जंतर मंतर पर प्रदर्शन करने की अनुमति नहीं थी। हालांकि social media पर एक वीडियो सामने आया जिसमें उनमें से एक ने दावा किया कि उन्हें पुलिस ने हिरासत में लिया और सराय रोहिल्ला रेलवे स्टेशन ले जाया जा रहा है। हालांकि पुलिस ने आरोपों से इनकार किया है। उधर भोपाल कांग्रेस ने ट्वीट किया कि दिल्ली पुलिस द्वारा ईवीएम के विरोध में प्रदर्शन कर रहे कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह और उदित राज को हिरासत में लिया गया है। क्या है ईवीएम का इतिहास? देश में चुनाव होना और नतीजे आने के बाद ईवीएम पर सवाल उठ जाना एकदम जय वीरू की जोड़ी सा हो गया है, जैसे ये दोस्ती कभी नहीं टूटेगी। तीन राज्यों में कांग्रेस की हार, खास तौर पर एमपी में मिली सबसे बड़ी हार के बाद कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने अब की बार ये बड़ी जिम्मेदारी निभाई, ईवीएम पर सवाल उठा दिया। दिग्विजय ने कहा, चिप वाली किसी भी मशीन को हैक किया जा सकता है। कुल मिलाकर ये प्रथा लंबे समय से चली आ रही है, बस किरदार बदलते रहते हैं। 2009 लोकसभा चुनाव में हार के बाद बीजेपी ने भी ईवीएम पर सवाल खड़े किए थे। उस वक्त बीजेपी के सबसे बड़े नेता लाल कृष्ण आडवाणी ने इसका विरोध किया था, इसके हैक होने की आशंका जताई थी। बकायदा चुनाव आयोग को चिट्ठी लिखी थी, मांग की थी कि ईवीएम की जगह अब चुनाव फिर पुराने तरीके यानी कि बैलेट पेपर के जरिए करवाए जाएं। भाजपा प्रवक्ता जेवीएल नरसिम्हा राव ने तो ईवीएम के विरोध में बकायदा किताब democracy at risk can we trust on electronic voting machine लिख डाली थी। खैर 2014 के बाद यही ईवीएम बीजेपी को भाने लगी और फिर उसने कभी इसका विरोध नहीं किया। तो कुल मिलाकर मामला ये है कि जो हारता है वो ईवीएम खराब है का राग अलापता है। एक बार चुनाव आयोग ने बुलाकर मौका दिया कि साबित करो, हैक करके दिखाओ, तो सभी पार्टी ये करने में नाकाम रही। खैर इससे भी दिलचस्प बात यह है कि जिस ईवीएम का विरोध दिग्विजय सिंह कर रहे हैं वो लाई तो कांग्रेस पार्टी ही थी। क्या है इसका इतिहास समझते हैं। ईवीएम पर जाने से पहले समझते हैं पहले कैसे वोटिंग होती थी।
पहले दो लोकसभा चुनावों उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ सत्तावन की बात करें तो हर कैंडिडेट को एक अलग बैलेट बॉक्स दिया जाता था। इस पर उसका सिंबल चिपका होता था।
बैलेट पेपर पर भी प्रत्याशियों के नाम और सिंबल नहीं होते थे। वोटरों को एक प्री प्रिंटेड बैलेट पेपर अपनी पसंद के प्रत्याशी के बैलेट बॉक्स में डालना होता था। फिर इनकी गिनती की जाती थी, जो कि एक लंबी और बोझिल प्रक्रिया थी। और यही तरीका कारण था कि बूथ कैप्चरिंग, फर्जी वोट, बैलेट बॉक्स की लूट जैसे मामले देश के कई हिस्सों में लगातार होते रहते थे।
इसी को देखते हुए 1960 और 1961 में केरल और उड़ीसा के चुनाव में एक नया सिस्टम लाया गया। बैलेट पेपर पर मार्किंग शुरू हुई। ये मार्किंग सिस्टम 1999 के लोकसभा चुनाव तक चलता रहा। जवाब है नहीं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ईवीएम पर काम 1977 में शुरू कर दिया था। इसके लिए 1977 में तत्कालीन चुनाव आयुक्त एस एल शकधर ने हैदराबाद स्थित electronics corporation of India ECIL के ऑफिस जाकर ये जानने की कोशिश की कि क्या ऐसी कोई इलेक्ट्रॉनिक मशीन बन सकती है जिसके सहारे इलेक्शन हो सके। ईसीआईएल की हाँ पर उसे ये काम सौंप दिया गया। 1997 में एक प्रोटोटाइप बना दिया गया। 6 अगस्त 1980 को चुनाव आयोग ने इस प्रोटोटाइप को सभी राजनीतिक पार्टियों के प्रतिनिधियों के सामने चलाकर दिखाया। इसी बीच भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बीईएल ने भी एक खोज कर डाली थी। एक micro computer based voting equipment बनाया था, जिसे उसने कंपनी की यूनियन के चुनाव में इस्तेमाल भी किया था, जहां ये कारगर साबित हुआ था।
जनवरी 1981 में बेल ने चुनाव आयोग से बात की। 19 जुलाई 1981 को फिर एक मीटिंग हुई। बेल, ईसीएल, कानून मंत्रालय और चुनाव आयोग के बड़े अधिकारियों के बीच बातचीत सफल रही। 19 मई 1982 को जो हुआ वो ऐतिहासिक था।
चुनाव आयोग ने संविधान के आर्टिकल 324 के अंतर्गत ईवीएम के इस्तेमाल का ऐलान किया। ठीक समझे आप, पहली बार ईवीएम का इस्तेमाल होने जा रहा था। कहाँ हुआ? एक उपचुनाव में, केरल की पुर्रू विधानसभा के लिए हो रहे उपचुनाव में। इसके बाद 1982-1983 के बीच 10 ऐसे उपचुनाव में ईवीएम का इस्तेमाल किया गया। मगर इन सफलताओं के बीच एक पेच आ गया। दरअसल केरल के जिस उपचुनाव में पहली बार ईवीएम चली थी, वहां लड़े प्रत्याशी इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। यहां भी एक मजेदार किस्सा हुआ। हुआ ये कि पहले तो ईवीएम का विरोध चुनाव से पहले एक सिवान पिल्ले नाम के प्रत्याशी ने किया। केरल हाई कोर्ट में मामला लेकर पहुंच गए, मगर कोर्ट ने इस विरोध में कुछ खास नहीं पाया और याचिका खारिज कर दी। मजेदार बात ये रही कि चुनाव बाद नतीजा आया तो प्रत्याशी सिवान पिल्ले चुनाव जीत गए, मगर फिर एक हारा प्रत्याशी ये मामला लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया, जहां से मार्च 1984 में फैसला आया कि ईवीएम का इस्तेमाल चुनाव में नहीं हो सकता, क्योंकि ईवीएम के इस्तेमाल के लिए कोई कानूनी प्रावधान नहीं है। नतीजा केरल की पररूर विधानसभा में फिर से बैलेट पेपर पर चुनाव हुआ। खैर, इसके बाद फिर वही हुआ जो होना चाहिए था। तत्कालीन राजीव गांधी सरकार एक्टिव हुई और दिसंबर 1988 में संसद से इसके लिए बकायदा एक कानून बना दिया गया। Representation of the people act 1951 में एक नया सेक्शन 61 ए जोड़ा गया। इसके तहत अब चुनाव आयोग को ईवीएम के इस्तेमाल की आज़ादी थी। 15 मार्च 1989 को ये कानून संशोधन, हालाँकि इसका इस्तेमाल अभी भी किसी चुनौती से कम नहीं था। गाहे बगाहे इसका हर राजनीतिक पार्टी की तरफ से विरोध किया गया। हालाँकि इन सब विरोधों, ईवीएम में तमाम तरह के टेक्निकल अपडेट के बीच 1998 तक इसके इस्तेमाल पर एक आम राय बना ली गई। 1998 में ईवीएम का इस्तेमाल एक बार फिर हुआ 16 विधानसभाओं में। कहां? दरअसल उस वक्त मध्य प्रदेश, राजस्थान और दिल्ली में विधानसभा चुनाव हो रहे थे, तो इन्हीं तीनों राज्य की कुछ विधानसभाओं में इसका इस्तेमाल किया गया। 1999 के आम चुनाव में 46 लोकसभा सीटों पर इसका इस्तेमाल हुआ। फरवरी 2000 में हरियाणा विधानसभा चुनाव के दौरान 45 विधानसभाओं में इसका इस्तेमाल हुआ और फिर आया एक बड़ा साल, साल 2001 का, जब तमिलनाडु, केरल, पुडुचेरी और पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव पूरी तरह से ईवीएम के सहारे कराए गए। इसके बाद से सभी विधानसभा चुनाव में इसका इस्तेमाल होने लगा। 2004 के आम चुनाव में भी सभी 543 लोकसभाओं में इसका इस्तेमाल किया गया। फिर ये प्रक्रिया लगातार चली आ रही है। 2013 के बाद से इस प्रक्रिया में धीमे-धीमे वीवीपीएटी का इस्तेमाल भी शुरू कर दिया गया। तो यही है ईवीएम का एक संक्षिप्त इतिहास। आखिर में कर्नाटक हाई कोर्ट की एक टिप्पणी का जिक्र करना मौजू हो जाता है, जिसने ऐसी ही एक ईवीएम विरोधी याचिका पर फैसला सुनाते हुए कहा था कि ये आविष्कार बेशक इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर प्रौद्योगिकी में एक महान उपलब्धि है और राष्ट्रीय गर्व का विषय है। संदेश साफ है, ईवीएम पर सभी राजनीतिक पार्टियाँ भी अब यही मान ले तो बेहतर रहेगा। खैर, आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके हमें जरूर बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।